हेलो एब्रीवान आम दीप्ती वलकम तो दीप्ती स्टडी सरकल तुड़े वी आर गोईंग तो सॉल्व कोश्चिन नंबर वन फ्रम एक्सरसाइस 2.1 क्लास 7 चाप्टर है आपका फ्रैक्शन अंड डेसिमर्स ठीक है तो कोश्चिन नंबर फर्स्ट का फर्स्ट पार देखी जब भी आपका यह हमें सॉल्व करना है सिम्पल सा ठीक है तो जब भी आपका कोश्चिन कभी इस फॉर्म में दिया होता है मतलब प्लस माइनस की सिम्बल को छोड़के मतलब हमें सिर्फ एक का डिनोमिनेटर पताओ बाकी किसी का नहीं पताओ ठीक है तो हम इसको कैसे सॉल denominator किसी मनलब जितने भी values दी है किसी एक का ही पता है ठीक है बाकी किसी का जह में denominator ना पता हो तो हम क्या करेंगे उसका denominator तो वह ही आएगा ना LCM जो denominator में होगा ठीक है तो इसका LCM हमेशा जो numerator है वही आएगा ठीक है तो इस का LCM आ गया 5, अब इस 5 का 2 के साथ multiply कर देंगे, 5 to the 10, 5 to the 10, इतना portion solve हो गया, minus है तो minus लगा दिया, 3 को ऐसे ही लिख लेंगे, ठीक है, तो आप देखिए, 10 में से 3 subtract करेंगे, कितना बचेगा, 7 upon 5, ठीक है, बहुत easy है, जब भी आपकी values इस type में दी हुई है, तो आप इस solve कर सकते हैं, तो आपका answer आ गया 7 upon 5, इसी तरह question number first का second part देखिए, अब यहाँ पे भी देखिए, हमें किसी एक का ही numerator पता है, इसका तो पता है नहीं, तो यानि कि obvious सी वात है, इसका भी जो LCM है, वो क्या आ जाएगा, 8 ही आ जाएगा, 8 ही हमें पता है ना, खाली numerator, किसी ए 8 का किस के साथ multiply कर देंगे, 4 के साथ में, 8 4 जा, 32, plus है, तो plus लगा दिया, 7 को ऐसे लिख लेंगे, ठीक है, अब इन दोनों को add कर देंगे, 2 plus 7, 9, ठीक है, 3 upon 8, ऐसे लिख देंगे, तो इसका answer आ गया, 39 upon 8, ठीक है, बहुत easily solve होते हैं ऐसे questions, तो अब यहाँ पे देखिए, question number first का third part देखे, ठीक है, यह है 3 upon 5, प्लस 2 upon 7, अब हमें यहाँ पे दो अलग-अलग denominator दिये हुए है, ठीक है, तो इसका हमें LCM लेना ही पड़ेगा, तो इसका 5 और 7 का LCM ले लेते, 5 और 7 का, जब 5 और 7 का LCM लेंगे, तो 5 वंजा 5, ठीक है, 7 को ऐसे ही रख लेते हैं, क् 7 वंजा 7, तो अब 5 और 7 का मल्टिप्लाई कर देंगे, 5, 7 जा 35, तो इसका LCM क्या आ जाएगा, 35, तो इसका LCM रख देते हैं, यहाँ पे 35, अब देखिए, यहाँ पे, इसका LCM जब 35 आया है, तो यानि की, जो हमारा, यह denominator है, इसको मैं 35 बनाना है, इसको 35 बनाने के लिए में क्या करना होगा, इसमें 7 का मल्टिप्लाई करना होगा, अगर हमने इसके denominator में 7 का किया है, तो इसके numerator में भी 7 का करना होगा, तो यहाँ पे, अब देखिए, 5, 7, जा 35 यहाँ तो हो गया, अब ऊपर देखिए, 3, 7, जा 21, ठीक है, 3, 7, जा 21, प्लस है, तो प्लस लगा द देखिए, अगर denominator में किया है, तो numerator में भी करना पड़ेगा, ठीक है, तो 2, 5, 10, कितना है, 2, 5, 10, अब इन दोनों को एड़ कर देखिए, 0, 1, 1, 1, 2, 3, 35, ठीक है, आया समझ में, इसी तरह देखिए, इसका 4th पार्ट, ठीक है, 4th पार्ट का है, 9 upon 11, minus 4 upon 15, यह भी हमें कोई दो different, ठीक है, different denominator समय दिये हुए, तो हम इसको कैसे solve करेंगे, देखिए, इसका भी LCM लेना, तो इसका LCM ले लेते है, 11 और 15 का, ठीक है, तो 11 वंजा, 11 यह बचा 15, तो इस 15 का भी direct ले देते है, 1, 15, अब 11 में जब हम 15 का multiply करेंगे, तो आपका पता कितना आएगा, 165 ठीक है, यही आएगा, अब इसका LCM क्या आगया, 165, ठीक है, अब हमें 11 में कितने का multiply करेंगे, 165 आए, तो यानि कि यहाँ पे हम 15 का multiply कर देंगे, तो कितना आजाएगा, 165, अब यहाँ पे 15 का किया है, तो यहाँ भी 15 का करना पड़ेगा, तो 59 जा, 135 होता है, minus है, तो minus लगा देंगे, ठीक है, अब यहाँ पे भी हमें equal करना होगा, तो यानि कि यहाँ पे multiply कर दें, 11 का, अगर जो numerator में किया है, तो numerator में करना पड़ेगा, numerator में कर दिया, अब 11 फोजा, 44, ओके, तो अब इसको subtract कर देते हैं, यहाँ पे, 135 में से 44, जा हम subtract करेंगे, तो 5 में से 4 गया, 1, 13 में से 4 गया, 9, 91 upon 165, यह हो गया, इसका answer, चीक है, अब इसका देखते हैं, fifth part, तो इसका fifth part देखिए, 10, 5, 2 है, क्या है, 10, 5, 2, इसका LCM लेना पड़ेगा पहले, सारे different, different denominators है, है ना, तो इसका LCM ले ले लेते, पहले इसको 2 से divide कर देते, तो 5 से 10, 5 तो divide होगा नहीं, इसको तो 5 को 5 ऐसे ही रख लेते हैं, 2 बंज़ा 2, ठीक है, अब देखिए, यहाँ पे, अब इसको क्या करते हैं, 5 से divide कर देते हैं, 5 बंज़ा 5, 5 बंज़ा 5, 5 बंज़ा, यह तो 1 का 1 ही रहेगा, 1, 1 हो गया, यह नहीं कि इसका LCM आ गया, तो अब देखिए, यहाँ पे, यहाँ पे तो 10 अल्रेटी है, तो हमें कुछ करनी की ज़रती नहीं है, तो यानि कि इसमें यहाँ पे 1 का कर दें, यहाँ भी 1 का कर दें, ठीक है, 7 बंज़ा 7, ठीक है, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 5 है, यहाँ पे 10 है, तो इसको 10 बना बनाने के लिए इसमें 2 का करना पड़ेगा ठीक है तो यहां पे 2 का किया तो यहां भी 2 का करना पड़ेगा ठीक है 2 2 जा 4 प्लस है तो प्लस लगा दिया अब इसको 10 बनाने के लिए 5 करना पड़ेगा यहां 5 किया तो यहां भी 5 का करना पड़ेगा ठीक है 5 3 जा 15 ठीक है अब इन सब को add कर देते हैं, जब इन सब को add करेंगे, तो हमारा कितना आएगा, add कर लेते हैं, 5 प्लस 4, 9, 9 प्लस 7, 16, 16 का 1, 16 का 6, 1, ठीक है, 1 प्लस 1, 2, 26 अपॉन 10, ठीक है, यह हो गया, इसको हम 2 से cut भी कर सकते हैं, 2, 13, ठीक है, 2 बन जा 2, 2, 3 जा, 6, अपॉन 2, 5 जा, 10, कितना आ गया, 13 अपॉन 5, नहीं चाहें तो अब इतना भी रख सकते हैं, ठीक है, तो यह solve fraction नहीं होगा, अगर इसको proper solve करना ह तो इसको 13 अपॉन 5 रखना है, ठीक है, इसको mix fraction में भी रख सकते हैं, ठीक है, बट अभी यहाँ पे नहीं रख रहे हैं, तो चलिए, इतना ही रखते हैं, क्योंकि इतना answer भी आपका ठीक होगा, अब देखते हैं, इसका 6 part 2, अब यह हमारा देखिए, किस में रखा हो, mix fraction म में change कर लेंगे, कैसे change करेंगे, 2 का इसको solve करने का तरीका होता है, जैसे कि 2 2 upon 3 है, थीक है, तो इस 3 का multiply करेंगे, किसके лонारी के इसकते हैं, 3 2 जा, 6 plus 2 upon 3, ठीक है, तो 6 plus 2, 8 upon 3, इसी ठीक है, तो यह कितना हो गया, 8 upon 3, अब इसको plus का plus लगा देते हैं, अब 2 का 3 के साथ multiply, 2 3 जा, 6 plus 1, 6 plus 1, 7 upon 2, ठीक है, अब 3 और 2 का LCM ले लेते हैं, तो 3 1s are 3 2, ठीक है, अब 2 का कर देते हैं, 1, 2 1s are 2, तो 3 2s are 6, इसका LCM क्या आ गया, 6, ठीक है, अब इसको 6 बनाने के लिए, इसमें 2 का multiply करना पड़ेगा, तो यहां भी 2 का करना पड़ेगा, denominator में क्या है, तो numerator में भी करना पड़ेगा, ठीक है, तो 8 2s are 60, प्लस है, तो plus लगा दिया, इसको 6 बनाने के लिए 3 का करना पड़ेगा, denominator में क्या है, तो numerator में भी करना पड़ेगा, 7 3s are 21, अब जब इन दोनों को add करेंगे, तो 6 प्लस 1, 7, 2 प्लस 1, 3 अपॉन 6, ठीक है, तो यह हो गया इसका answer, ठीक है, 37 अपॉन 6, अब देखते हैं इसका 7 पार्ट, 7 पार्ट क्या है, इसको भी पहले proper fraction में कर लेते हैं, ठीक है, 8 2 जा, 16, प्लस 1, 17, 17 अपॉन 2, माइनस है, तो माइनस लगा दिया, 8 3 जा, 24, प्लस 5, 29, 8 3 जा, 8 में 3 का मल्टिप्लाई करेंगे, प्लस 5 अपॉन 8, इसको ऐसे कर रहे हैं, ठीक है, 8 3 जा, 24 प्लस 5 अपॉन 8, यानि कि 29 अपॉन 8, तो ही कितना होगे, 29 अपॉन 8, इन दोनों का क्या करेंगे, LCM ले लेंगे, तो इसका 2 और 8 का जब LCM लेंगे, तो क्या आएगा, 2 बंजा 2, 24 जा 8, 2 बंजा 2, 22 जा 4, 22 जा 4, 22 जा 8, इसका LCM कितना आ गया, 8, ठीक है, अब देखिए, इसको 8 बनाने के लिए, य यहाँ पर 4 का किया, तो यहाँ भी 4 का करना पड़ेगा, 17 4, 68, माइनस है तो मााइनस लगा दिया, यहाँ तो आप लेडी 8 है, तो यहाँ अपर 1 का कर देते, यहाँ भी 1 कर दे, 29 बंजा, 29, अब इसको इस में बनाने करेंगे, 68 में से 29 को हम सब्ट्रेक करेंगे, तो कितना बच्चेगा 18 में से 9 गया 9 यहां बच्चा 5 5 में से 2 गया 3 upon 8 तो इसका answer आ गया 39 upon 8 चीक है तो यह था question number first